हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माय यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम देखेंगे चेंज आप स्केल प्रपर्टी अफ इन्वर्स लाप्लास ट्रांस्फॉर्म तो हमें स्टेट्मेंट क्या है इप L इन्वर्स अफ बार एस इक्वाल तो इन्वर्स एक्वाल एस एक्वल तो वन अपउन ए इंटू ए इंटू एप मिल्स गिञिवन हां और उसका हमें एक्वयं निकाल ना है तो 1 upon a into f t upon e के equal होगा तो इसको हम एक question के help से समझते हैं तो यह रहा हमारा question जिसमें की हमें given है l inverse e to the power minus 1 upon s upon under root s जो की equal है cos 2 root t upon under root pi into t के equal तो हमें find करना है l inverse e to the power minus 5 upon s upon root s की value को यहाँ पर हमने देखा कि यह किस form में यह है l inverse f bar s के form में जो की equal होता है f of t के मतलब यह हमारा f bar s है और यह हमारा f of t है फिर हमें find करना है l inverse e to the power minus 5 upon s upon root s की value तो इसमें हमने देखा compare करा तो यहां पर one upon s है और यहां पर five upon s है मतलब की f bar s वाला formula लगेगा तो इसको पहले f bar s में convert करते हैं तो यह हम इसको convert करेंगे तो यह हो जाएगा l inverse e to the power minus one upon one upon five into s upon यहां पर भी one upon five s multiply में लाना पड़ेगा तो यह हो जाएगा five into one upon five into s यह आ गया हमारा e to the power s में convert हो गया हमारा पूरा की पूरा tuition अब हमें यह जो अंडर रूट five है यह हमारा कोई मतलब का नहीं है calculation में नहीं आ रहा है तो इसे हम बाहर ले लेते तो यह आ जाएगा one upon अंडर रूट five इधर आ जाएगा l inverse e to the power minus one upon one upon five into s pole upon में अंडर रूट one upon five into s तो यहां पे हमने देखा कि यह convert हो गया हमारा f bar a s के form में यह हमारा f bar a s के form में हो गया और उसकी क्या value होती है वो होती है हमारी one upon a f t upon a के equal one upon a यानि की a की value one upon five है तो यह हमारा आ जाएगा one upon one upon five into f t upon a और f t की value क्या है हमारी cos to root t upon root pi t तो यहां पे जाएगा cos to root t upon one upon five whole upon में root pi into t upon one upon five तो इसको और simplify कर देते हैं तो यह हो जाएगा हमारा five multiply में cos to root 5 t इधर आ जाएगा upon में under root pi 5 t क्योंकि यह जो five है यह उपर चले जागा और यह भी उपर चले जागा और यह five से यह five cancel तो जो final हमारी value आ रही है l inverse e to the power minus five upon s under root s की वो आ रही है हमारी cos to under root 5 t upon root pi तो यह आ गया हमारा final answer तो अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं कर रहे तो प्लीज उसे subscribe कर दें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ see you the next video हॉँ प्लीज आपने कर दोस्तों के रहे मारी उस्तों की वासबूँ